सही Ayurvedic franchise company का चयन। Ayurvedic franchise company चुनते समय किन कारकों पर विचार करें? रेपुटेशन, अपना रिसर्च करें और अन्य फ्रेंचाइजी की समीक्षाएं पढ़ें। ऐसी कंपनी चुनें जिसका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा हो और अच्छी ग्राहक सेवा प्रदान करने की रेपुटेशन हो। प्रोडक्ट्स, सुनिश्चित करें कि आप कंपनी द्वारा पेश किए जाने वाले उत्पादों से परिचित हैं और आप उनकी गुणवत्ता में विश्वास करते हैं। marketing सपोर्ट, फ्रेंचाइजर को आपको marketing सपोर्ट प्रदान करनी चाहिए, जैसे कि विज्ञापन सामग्री और आपके व्यवसाय की marketing कैसे करें, इस पर मार्गदर्शन। प्रशिक्षण, फ्रेंचाइजर को आपको उत्पाद ज्ञान, बिक्री तकनीक और ग्राहक सेवा सहित अपना व्यवसाय चलाने के बारे में व्यापक प्रशिक्षण प्रदान करना चाहिए। फीस, सुनिश्चित करें कि आप फ्रेंचाइज समझौते में शामिल सभी शुल्कों को समझते हैं, जैसे प्रारंभिक फ्रेंचाइज फीस, रॉयल्टी फीस और marketing फीस। समझौते की अवधि, पता लगाएं कि फ्रेंचाइज समझौता कितने समय के लिए है और नवीनीकरण की शर्तें क्या है। सपोर्ट, सुनिश्चित करें कि फ्रेंचाइजर आपको प्रचार सामग्री और marketing सपोर्ट जैसी निरंतर सहायता प्रदान करने को तैयार है। इन सुझावों का पालन करके आप यह सुनिश्चित करने में मदद कर सकते हैं कि आप एक ऐसी Ayurvedic company के साथ जुड़ रहे हैं जो निष्पक्ष काम करती है और आपके हितों की रक्षा करती है।